Good morning. Yes, great. हम लाइव, शायद हम लाइव आ चुके हैं एंड वेलकम सभी का यहाँ पे स्वागत है। काफ़ी सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, तो आप सबका स्वागत है Unacademy में दोस्तों। 69th BPSC prelims के 1 ईयर current affairs के रिवीजन MCQ टेस्ट में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम यहाँ पे करने वाले हैं, you know, uh, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा ये जो टेस्ट आज जो होगी ये होगी दोस्तों सेट 5, क्योंकि इसके बारे में हम ऑलरेडी बातें कर चुके हैं, है ना। हम पहले सेट 4 कर चुके हैं, सेट 4 जो ऑलरेडी अवेलेबल है अपने चैनल के ऊपर। तो आगे जो, अ, सेशंस होने वाले हैं वो सेट, अ, 6 रहेगा, सिक्स, फा-, सेवन रहेगा और काफ़ी सारी चीज़ें भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहे हैं पिछले एक साल से, अ, एक साल के, तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग जो है यहाँ पे जुड़ जाएं एंड, अ, जो सेशन है <coughs> काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं, अ, तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेशन एंड आप सभी का यहाँ पे स्वागत रहेगा। अ, शायद सबको मेरी आवाज़ और सब कुछ क्लियर है, आ रहा होगा, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ खुद। सबको मेरी आवाज़ और सब कुछ क्लियर है, आ रहा या ओके, दैट्स क्लियर। चलो आगे चलते हैं। अ, चलिए तो डिस्कस करें, स्टार्ट करें आज का टॉपिक, हम्म, इंटरेस्टिंग रहेगा। आ, तो ये रहा, अ, देखिए आप सबको पहले बता दूं, अ, हम पॉइंट current affairs क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे देखा हम शाम में क्या कर रहे हैं आपको बता दूं। हम रात को 9 बजे नाइन पी एम को हम कर रहे हैं, अ, यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन जो है BPSC previous year question paper का एनालिसिस। ओके, तो वो क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस जब हम कर रहे हैं वहाँ पे, तो उसमें हमें ये पता चल रहा है कि क्वेश्चन जो है ना सिर्फ एक ईयर से नहीं, क्वेश्चन थोड़ा सा 1.5 साल से भी पूछे जा रहे हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीके से और काफ़ी जीके टाइप वाले भी क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं। तो इसीलिए हम फोकस इस पे कर रहे हैं कि किस तरह से आपके लिए BPSC prelims के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे लेके आए। दोस्तों तो मेरा नाम है नीलेश और आप टेलीग्राम पे मुझे फॉलो यहाँ पे कर सकते हो, एज वेल एज अपना Unacademy का जो प्लेटफॉर्म है आपके ऊपर मुझे फॉलो कर सकते हो, nilesh wadghule करके आप सर्च कीजिएगा। आगे चलते हैं, बात कर लेंगे। अ, यहाँ पे आपको बताऊँ कि हम डेली 3 सेशन यहाँ पे लेते हैं, जिसमें से अगर हम आपको बताएं कि 9 एम को दोस्तों होता है six nine BPSC last 1 year current affairs, BPSC constable rapid fire GK यहाँ पे होता है 3 बजे, और रात को 9 बजे हम करते हैं पीवाईक्यू एनालिसिस। तो यस, आप सभी का यहाँ पे स्वागत है। चलिए स्टार्ट करेंगे काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आप सभी के साथ। यूट्यूब क्लास का शेड्यूल यहाँ पे रहा, और आप मुझसे अगर जुड़ना चाहते हो टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर, जहाँ पे आपको you know, अ, अ, काफ़ी लिंक्स वगैरह मिलेंगे, तो ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर Nilesh sir Unacademy, Nilesh sir Unacademy, तो यहाँ पे आप जुड़ सकते हो। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे टॉपिक रहने वाला है। आगे चलते हैं, बात करेंगे दोस्तों पहले वाले क्वेश्चन के बारे में। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये क्वेश्चन है और ईजी वाला भी क्वेश्चन है। देखिएगा कि who among the following has been appointed as chief justice of Madras high court. दोस्तों बताइए, मद्रास हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस यहाँ पे किसने यहाँ पे अपॉइंट किया हुआ है, बताइए क्या लगता है आपको? सबसे वाला इसका आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हम्म?
बताओ, कोई आंसर यहाँ पे आ रहा है आपका? हम्म दोस्तों सही वाला आंसर यहाँ पे देख लीजिएगा। क्या ये मुनीश्वर नाथ भंडारी है, केसरी त्रिपाठी है, सतीश चंद्र या फिर रवि कुमार है? क्या लगता है आपको, what would be the right answer of this one? तो आंसर दोस्तों आपके स्क्रीन पर आइए, मुनीश्वर नाथ भंडारी है। काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये क्वेश्चन यहाँ पे बनता है। देखिए, who among the following has been appointed chief justice, ये तो हमने यहाँ पे बात कर ली। ओके, मुनीश्वर नाथ त्रिपाठी थे। आपको ये भी हमें ध्यान रखना है कि अपॉइंटमेंट में ना हाई कोर्ट वाले जिसके भी क्वेश्चन पे पूछे जा रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जब भी हम current affairs को भी रीड कर रहे हो। निम्नलिखित में से किसे फरवरी 2022 में, देखिए फरवरी से भी क्वेश्चन यहाँ पे आ सकते हैं, फाइजर इंडिया कंपनी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? क्या ये प्रदीप शाह है, क्या ये आर ए शाह है, क्या ये सतीश गुप्ता है या फिर दोस्तों रवि सोनी है? बताइए क्या लगता है आपको इसका सही राइट आंसर क्या रहेगा? हम्म कम ऑन, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा गया है। हम्म कम ऑन, क्या कुछ आ रहा है, पता चल रहा है कि आंसर इसका क्या हो सकता है? हम्म कम ऑन बताइएगा। द राइट आंसर will be दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, इंटरेस्टिंग है ये Pradeep Shah right answer. Okay, फरवरी में 2022 में फाइजर इंडिया कंपनी का अध्यक्ष यहाँ पे नियुक्त किया गया है प्रदीप शाह जी को, ये इंपॉर्टेंट ध्यान रख लीजिएगा। ओके, फाइजर, फाइजर एक वैक्सीन मेकिंग कंपनी जो कोविड के टाइम पे काफी ज्यादा यू नो आप आपने उनके बारे में सोचा था, आ, सोचा नहीं आ, सुना होगा, है ना। आगे चलते हैं, बात पे करेंगे कि निम्नलिखित में से किसे 8 फरवरी 2022 को कृषि सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? क्या ये मनोज आहूजा है, रविंद्र सोनी है, राम प्रकाश है या आनंद पांडे है? बताइए इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? मनोज आहूजा है, रविंद्र सोनी है, राम प्रकाश है या फिर आनंद पांडे जी है? आपका लगता है सही आंसर इसका क्या रहेगा? हम्म कुछ याद आ रहा है, कुछ पता चल रहा है, बताइए। काफी देखो यहाँ पे फिर से एक बार है ना अपॉइंटमेंट के बारे में क्वेश्चन है, क्योंकि बीपीएससी में हमने शाम को देखा जब हम सेशन करते हैं तो वहाँ पे अपॉइंटमेंट के बारे में क्वेश्चन आ जाता है। तो यहाँ पे जो सही आंसर जो आपका रहेगा दोस्तों मनोज आहूजा है। इनको दोस्तों कृषि सचिव मतलब एग्रीकल्चर जो सचिव है, एग्री सेक्रेटरी, यहाँ पे उन्हें नियुक्त किया गया है, ध्यान रखिएगा। ओके, आगे चलते बात करेंगे 8 फरवरी 2022 को दोस्तों एसएससी, आप सबको पता है कर्मचारी चयन आयोग, तो इनके दोस्तों इनके के रूप में नियुक्त किया गया, अध्यक्ष के रूप में किसे यहाँ पे नियुक्त किया गया, इनका अध्यक्ष कौन है? यश किशोर है, आनंद पांडे है, अतुल सिंह है, दोस्तों कृपाशंकर पांडे है। बताइए सही दोस्तों आंसर इसका क्या हो सकता है, क्या लग रहा है आपको? हाँ बताओ, कुछ आ रहा है आंसर यहाँ पे या नहीं आ रहा है? कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताइएगा, आपको यहाँ पे क्या लगता है सही वाला आंसर दोस्तों यहाँ पे क्या रहेगा? हम्म कम ऑन।
समझ में आ रहा है कुछ या नहीं? The right answer दोस्तों यहाँ पर आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा दोस्तों एस किशोर। एस किशोर जो है दोस्तों ये क्या है, अध्यक्ष चुने गए हैं एसएससी के, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के। ओके, आगे चले बात करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में। देखो फरवरी 2022 में जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय दिल्ली की पहली महिला कुलपति के रूप में किसे यहाँ पे नियुक्त किया गया है? क्या निवेदिता मेनन है, शांतिश्री धुलीपुड़ी पंडित है? देखिए काफी इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में मतलब बातें हो चुकी है, क्वेश्चन भी काफी आ चुके हैं। शर्मिला रेगे है या फिर मीना कंदासामी है, बताइए क्या लगता है आपको सही वाला इसका आंसर दोस्तों क्या रहेगा? कुछ याद आ रहा है, कुछ पता चल रहा है? हाँ हाँ कम ऑन बताइए सही वाला यहाँ पे आपका आंसर क्या हो सकता है? हम्म? नहीं, चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। तो राइट आंसर दोस्तों आपका रहा यहाँ पे शांतिश्री धुलीपुड़ी पंडित, ये काफी उस टाइम पे फेमस टॉपिक बना था एंड यस ये इसका सही वाला राइट आंसर। आगे चलते हैं, बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे कि शियोमारा कास्त्रो ने जनवरी 2022 में किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति रूप में शपथ यहाँ पे ली? निकारागुआ, इक्वेडोर, होंडुरास या फिर हैती, बताइए। हम्म क्या लगता है आपको सही इसका आंसर क्या रहेगा, बताइए। Come on, what do you think the right answer would be here? Nicaragua रहेगा, इक्वेडोर रहेगा, होंडुरास रहेगा या फिर हैती रहेगा? हम्म, कुछ आंसर आ रहा है आपको यहाँ पे? शियोमारा कास्त्रो ने जनवरी 2022 में किस देश की महिला राष्ट्रपति के रूप में शपथ यहाँ पे ली थी? निकारागुआ, इक्वेडोर, होंडुरास या फिर दोस्तों हैती, क्या लगता है? तो राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर आपका होंडुरास, ये काफी इंपॉर्टेंट है। ओके गॉट इट? हम्म चलो चलते हैं आगे, बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में, देखेंगे क्या क्वेश्चन यहाँ पे आता है। तो फरवरी 2022 में किसे लेखा महानियंत्रक, ओके सीजी जिसे हम बात कर रहे हैं, controller controller general of accounts, दोस्तों यहाँ पे वित्त मंत्रालय के रूप में यहाँ पे किसे नियुक्त किया गया है सीजीए, बताइए। क्या सोनाली सिंह है, आकांक्षा राजपूत है, साक्षी गर्ग या फिर शेफाली गुप्ता है, बताइए। क्या लगता है इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हुँ? काफी इंटरेस्टिंग है। <coughs> कम ऑन, आंसर दे रहे हो आप लोग? ओके बताइए। The right answer दोस्तों इजी है, यहाँ पे सीजे के बारे में बात हो रही है, तो बताइए इसका सही वाला आंसर क्या रहेगा? हम्म? या फिर दोस्तों राइट आंसर आपका रहेगा सोनाली सिंह, काफी इंपॉर्टेंट है, बात ध्यान में रख लीजिएगा। ओके सोनाली सिंह आपका सही आंसर है। हम्म? आगे चलते हैं, बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में, देखेंगे कि यहाँ पे क्या क्या चीजें उभर के आ रही है। ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर, निम्नलिखित में से किसे फरवरी 2022 में राष्ट्रीय शैक्षणिक ओके शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद that is NCERT के निदेशक के रूप में यहाँ पे नियुक्त किया गया है? क्या ये दिनेश प्रसाद सकलानी है, वी अनंत नागेश्वरन है, डॉक्टर शंकर आचार्य है या फिर दोस्तों जयतीर्थ राव है? क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों क्या हो सकता है? हुँ? कुछ याद आ रहा है, कुछ पता चल रहा है, बताइएगा। हम्म इंतजार है आप सभी से।
Come on come on, interesting question है, मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग इसके बारे में आंसर दे दीजिएगा। हम्म? देखिए मुश्किल है नहीं इसमें, आ, अगर आप थोड़ा डिटेल में जाओगे तो कुछ यहाँ पे आ, मुश्किल आएगा नहीं, तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग इसका आंसर दे दीजिएगा। कम ऑन, चलिए बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में। ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दिनेश प्रसाद सकलानी दोस्तों आपका सही आंसर है। ओके, ध्यान रखिएगा, दिनेश प्रसाद सकलानी। हम्म? आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे फरवरी 2022 में विश्वविद्यालय अनुदान मतलब यूजीसी के बारे में अगर बात यहाँ पे करें कि अध्यक्ष रूप में किसे यहाँ पे नियुक्त किया गया है, क्या ये अनिल बजाज कुमार है, एम जगदीश कुमार है, प्रफुल्ल खोड़ा रॉय है या फिर दोस्तों किशोर नारायण सिंह है? इसका राइट वाला दोस्तों आंसर यहाँ पे क्या रहेगा बताइए। कमान, हम्म, क्या लगता है आपको? What will be right answer of this one? ये रहा दोस्तों एम जगदीश कुमार, ये आपका सही आंसर है। ओके, गॉट इट। ओके, तो यूजीसी के जो अध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया है वो एम जगदीश कुमार जी को यहाँ पे नियुक्त किया गया। आगे चलते हैं, बात यहाँ पे <laughs> करेंगे निम्नलिखित में से किस देश के प्रधानमंत्री एच ई एंटोनियो कोस्टा जनवरी 2022 में फिर से चुने गए हैं? क्या ये पोर्चुगल है, ओके, क्या ये स्पेन है, क्या दोस्तों इटली है या फिर बेल्जियम है? बताइए क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हम्म, क्या इसका आंसर आ रहा है आपको या नहीं आ रहा है बताइए। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन एंड शायद इसको आपका आंसर आएगा। देखिए काफ़ी बात है कि अगर हम इंटरनेशनल अफेयर्स की बात करते हैं तो कभी-कभी जो नए कंट्री के मतलब जो कोई, कोई भी कंट्री के नए प्राइम मिनिस्टर या फिर प्रेसिडेंट बनते हैं तो आपको थोड़ा सा वो ध्यान में रखना है कि कहाँ कहाँ पे वर्ल्ड में भी अपॉइंटमेंट यहाँ पे हुई है। देखिए इंडिया में तो होती ही होती है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप जो लोग हैं वो यहाँ पे वो भी ध्यान में रखिएगा कि किस तरह से अपॉइंटमेंट यहाँ पे होती जा रही है। ओके, चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन यहाँ पे करेंगे। इसका जो आंसर रहेगा दोस्तों पोर्चुगल है। काफ़ी ईजी था, मुश्किल है नहीं यहाँ पर। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे स्पोर्ट्स के क्वेश्चन के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखेंगे स्पोर्ट्स में दोस्तों क्या क्या चीज़ें हुई हैं, किस तरह से बदलाव हुए हैं और क्या क्वेश्चन यहाँ पे आ सकते हैं हमारे लिए। देखिए लास्ट वन है कि current affairs के स्पोर्ट्स का यहाँ पे क्वेश्चन कर रहे हैं। तो अब पहले जो बात आती है आप सबको पता है कि खेलो इंडिया 2021 में जो हुआ था और उसमें हरियाणा नंबर वन बना था, जिसमें बावन गोल्ड के साथ लगभग कुल एक सौ सैंतीस पदक जीतकर अव्वल रहा है हरियाणा। ये सबको बात पता है। आगे चलते हैं, बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट अगर पॉइंट्स की बात करेंगे तो यस नेशनल खेल अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए कि बावन किलो कैटेगरी में निखत जरीन मुक्केबाजी उन्होंने जीता है। आ, हम बात करेंगे वर्ल्ड चैंपियन बनने वाली पहली पांचवी भारतीय महिला बनी है, उन्होंने फाइनल में यहाँ पे हराया था। देन मैरी कॉम दो हज़ार दो, पाँच, छः, आठ, दस, अठारह इन इतने सालों में दोस्तों you know world champion बनी है। सरिता देवी 2006 में, जेनी आर एल 2006 में, लेखी केसी 2006 में और निखत जरीन 2022 में अभी बनी है। ओके, चलो चलते आगे, बात करेंगे क्वेश्चन के बारे में। इजी है, मुश्किल है नहीं।
कि निम्नलिखित में से किसे Laureus world breakthrough of the year award के लिए नामांकित किया गया? क्या नीरज चोपड़ा जी को, विराट कोहली, पी आर श्रीजेश या फिर मिताली राज? बताइए सही इसका दोस्तों आंसर क्या हो सकता है, क्या लगता है आपको? What would be the right answer of this one? क्या इसका सही आंसर रहेगा? हम्म, कमॉन बताइएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये क्वेश्चन। हाँ, मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग यहाँ पे बता दीजिएगा। हम्म, चलिए ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों नीरज चोपड़ा, ये आपका सही आंसर है, राइट। ओके, देखिए क्योंकि ये ना देखिएगा अवार्ड जो है ना वो काफ़ी यहाँ पे दिए जाते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप इस क्वेश्चन को जो है इस टॉपिक को ध्यान में रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी क्रिकेट टीम फरवरी 2022 में हजारवां एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट, अ, मैच खेलने वाली दोस्तों पहली टीम बन गई है? ओके, क्या ये इंडिया है, ऑस्ट्रेलिया है, इंग्लैंड है या फिर श्रीलंका है? बताइए इसका राइट आंसर दोस्तों क्या होगा? श्रीलंका होगा, ओके, या फिर, अ, ऑस्ट्रेलिया होगा या भारत होगा? बताइए। What would the right answer of this one? क्या लगता है आपको इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो सकता है? क्या भारत बनी है? यस मेरे दोस्तों, ये सही वाला आंसर है। 2022 में हजारवां एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट, अ, पहली वाली टीम जो बनी है वो बनी है अपनी भारत, इंडिया। ओके, चलते हैं नेक्स्ट, बात करेंगे फरवरी 2022 में एएफसी, ओके, अ, महिला एशियाई कप, हम बात यहाँ पे कर रहे थे वुमेन्स एशिया कप के बारे में। तो, अ, किस देश ने दक्षिण कोरिया को दो ह-, अ, तीन दो से हराकर यहाँ पे खिताब जीता है? क्या ये, अ, बताइए, इसने यहाँ पे जापान है, चीन है, इंडोनेशिया है या फिर भूटान है? क्या लगता है आपको? बताइए सही आंसर यहाँ पे क्या हो सकता है? मक्खन है क्वेश्चन, इजी है, अ, सिर्फ आपको थोड़ा ध्यान होना चाहिए कि उस टाइम पे क्या-क्या चीज़ें हुई थी। आ, मैं मानता हूँ कि ये क्वेश्चन लगभग डेढ़ साल पुराना है, लेकिन क्वेश्चन ऐसे ही पूछे जा रहे हैं क्योंकि ये जो घटनाएँ जो होती है एशिया कप और महिला एशिया कप की बात है, वर्ल्ड कप की बात है, ये चार साल में एक बार होती है, तो ये वाले क्वेश्चन आपको पता होने चाहिए। इसका आंसर दोस्तों चीन है। चाइना ने यहाँ पे दक्षिण कोरिया को हरा के एएफसी महिला ओके <clears throat> खिताब यहाँ पे जीता था, एशिया खिताब। निम्नलिखित में से किस शहर में दोस्तों विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट, अ, स्टेडियम बनने जा रहा है? ये अहमदाबाद बनने जा रहे की बात है, अहमदाबाद, जयपुर, मोहाली या फिर रांची? बताइए क्या लगता है आपको? हम्म? इसका सही वाला आंसर दोस्तों वहाँ पे जब ये घटना घटी थी या फिर जब ये अनाउंसमेंट हुई थी तो उस टाइम पे काफ़ी बातें करी गई थी एंड शायद आपको पता भी होगा। ओके, तो इससे वाला इसका जो आंसर रहेगा ये ईजी है, दैट इज जयपुर में दोस्तों। अ, सबको पता है कि पहला वाला जो स्टेडियम है वो अहमदाबाद है, उसके बाद मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड है, अ, उसके बाद जयपुर यहाँ पे बनेगा। ओके, आगे चलते हैं। भारत किस वर्ष के बाद पहली बार 2023 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सत्र की मेजबानी यहाँ पे करेगा? ओके, 2023 के बाद अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति तो क्या है उन्नीस सौ, अ, उन्नीस सौ इकहत्तर में की गई थी, उन्नीस सौ पिचहत्तर में, उनासी में या तिरासी में? बताइए। पहली बार जब हम मेजबानी की बात यहाँ पे आती है तो ये कब करी गई थी? हम्म, हम्म, बताइए।
Come on, what would the right answer of this one? The right answer would be दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर। देखिए इंटरेस्टिंग है, उन्नीस सौ तेरासी में दोस्तों बात हुई थी। ओके, जब हमारे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी तब यहाँ पे पहली बार हमने यहाँ पे यू नो सत्र की मेज़बानी यहाँ पे आ, मतलब करेंगे। उसके बाद जो 2023 में आ, उसके बाद पहली बार करने वाले हैं। आगे चलते हैं, 2022 में जो शीतकालीन जो ओलंपिक खेल होंगे, चीन से कितने पदक यहाँ पे जीते हैं चीन ने? क्या नौ पदक, बारह पदक, पंद्रह पदक या अठारह पदक? क्या लगता है आपको सर दोस्तों इसका आंसर क्या रहेगा? कौन बताइएगा। What would the right answer of this one? क्या कुछ आ रहा है, समझ में आ रहा है? देखिए जो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा दोस्तों ये रहा आपका पंद्रह। ओके, शीतकालीन ओलंपिक मतलब यू नो हम बात करते हैं विंटर ओलंपिक में। तो विंटर ओलंपिक में जो पहला दोष यहाँ पे रहा है वो नॉर्वे रहा है, फिर जर्मनी, फिर उसके बाद चीन, फिर यू नो यहाँ पे संयुक्त राज्य अमेरिका। इंडिया ने यहाँ पे कोई पदक यहाँ पे जीता नहीं है। तो देखिए नॉर्वे एंड नॉर्वे सबको पता है एक स्कैंडिनेवियन कंट्री है जो काफ़ी हम कहेंगे नॉर्थ पोल के नज़दीक है। तो यस, वो जो कंट्री यहाँ पे काफ़ी आगे रही है इन टर्म्स ऑफ अगर बात करते हैं पदक जीतने में। और चाइना ने यहाँ पे कुल पंद्रह पदक यहाँ पे जीते हैं, ध्यान जरूर रखिएगा। आगे चलते हैं, बात करेंगे 25 फरवरी 2022 को चल रहे सिंगापुर इंटरनेशनल में भारोत्तोलन में, ओके, हम्म, मतलब वेट लिफ्टिंग में स्वर्ण पदक दोस्तों किसने जीता? क्या ये मीराबाई चानू जीता? ये बात चल रही थी उस टाइम पे, न्यूज़ आ रही थी। तो देखिएगा जब भी कोई यहाँ पे मेडल जीतता है, जब भी कोई किसी की यू नो टूर्नामेंट जीतता है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये किस तरह से यानी किसने जीता है। स्वाति सिंह, कुंजरानी देवी या फिर कर्णम मल्लेश्वरी, बताइए सही वाला इसका आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हम्म? <clears throat> क्या लगता है आपको? What would be the right answer of this one? आ रहा है नहीं आ रहा है? कब बता दीजिएगा। देखो राइट आंसर काफ़ी इजी है इसका, मतलब ये ये बात है मैंने खुद यहाँ पे पढ़ी थी, मीराबाई चानू ने यहाँ पे जीता था और काफ़ी पिक्चर वायरल भी उनकी हुई थी एंड काफ़ी एक उन्हें प्रशंसा भी वहाँ पे मिली थी। भारत ने फरवरी 2022 में सिंगापुर वेट लिफ्टिंग इंटरनेशनल में दोस्तों कितने पदक जीते? भारत ने कितने जीते? गोल्ड तो डेफिनेटली मीराबाई चानू जीता, भारत ने कितने जीते? चार जीते, छः, आठ या दो सौ दस? बताइए क्या लगता है आपको? What would be the right answer of this one? हम्म बताइए। हम्म ओके, क्या लगता है राइट आंसर यहाँ पे क्या रहेगा? राइट आंसर दोस्तों ये रहा आपका आठ पदक भारत ने पे जीते हैं, तो ध्यान रखिएगा उसमें से एक मीराबाई चानू जी ने यहाँ पे जीता। <coughs> अब बात करते हैं कि यहाँ पे देखिएगा what is the estimated effective capital expenditure, जो आ, मतलब गवर्नमेंट जो है 2022 से इसके बात है यहाँ पे कितना खर्च करने वाली है, क्या मतलब एक्सपेंडिचर, ओके कितना करने वाले कैपिटल, अठारह लाख करोड़, पंद्रह लाख करोड़, तेरह पॉइंट सिक्सटी एट लाख करोड़ या फिर दस पॉइंट सिक्सटी एट लाख करोड़। क्या लगता है आपको सही वाला इसका आंसर दोस्तों क्या रहेगा, बता दीजिएगा। What would be the right answer of this one?
बताइए, इज देयर एनी आंसर? कुछ पता चल रहा है? हाँ बताओ। ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर आंसर। ये यहाँ पे भारत जो है वित्तीय वर्ष 2022-23 में यहाँ पे लगभग हम बात करेंगे तो दस लाख अड़सठ लाख करोड़, दस लाख अड़सठ हजार करोड़ रुपए यहाँ पे खर्च करने वाली है। ध्यान यहाँ पे रखिए, काफ़ी बड़ी अमाउंट है ये। आगे बात करेंगे हम प्राइजेस और अवार्ड्स के बारे में, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे रहने वाला है, तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग इसके ऊपर ध्यान जरूर दीजिएगा और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात हमारे लिए हो सकती है, है ना। हम्म, चलो तो आगे चलेंगे, बात करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में इंटरेस्टिंग तरीके से एंड देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आई है एंड, uh, uh, किस तरह से टॉपिक रहेगा। तो business standard banker of the year award 2020-21 किसे चुना गया है? क्या ये एन एस कन्नन जी को, के वी कामत, अ, संदीप बख्शी, वी वैद्यनाथन या फिर अभिनव कुमार? बताओ सही दोस्तों इसका आंसर क्या रह सकता है, क्या लगता है आपको? What would be the right answer of this one, बताइए। Do have any answer? क्या लगता है आपको इसका आंसर क्या हो सकता है? इजी है, मुश्किल है नहीं है, आ, लेकिन आपको बात पता होना चाहिए, बताइएगा। हम्म, तो right answer of this one दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ये संदीप बख्शी दोस्तों, इन्हें business standard banker of the year award यहाँ पे दिया गया है, जो कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं प्राइजेस या फिर अवार्ड्स की। ओके, आगे चलेंगे, बात करेंगे गणतंत्र दिवस परेड जो 2022 यहाँ पे हुई थी उसके जो सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में किसे चुना है। मैंने आपको कहा था शायद कि देखिए जब भी यहाँ पे रिपब्लिक डे परेड होती है तो उसमें आपको ये पता होना चाहिए कि सर्वश्रेष्ठ झांकी किसे चुना गया, कौन वहाँ पे मुख्य अतिथि रहे हैं। और अगर बात आती है 15 अगस्त की, तो 15 अगस्त के जो यू नो स्पीच होता है, जो भाषण होता है हमारे प्रधानमंत्री देते हैं, तो उसमें उन्होंने क्या क्या चीज़ें कही हैं, फ्यूचर के लिए क्या बातें कही हैं, ओके, क्या इंडिया करेगा क्या नहीं करेगा, ये आपको पता होना चाहिए। ओके, इसका जो आंसर रहेगा दोस्तों उत्तर प्रदेश की झांकी को यहाँ पे पहला नंबर मिला था। ओके, पहला रैंक यहाँ पे मिला था। गॉट इट? चलो चलते हैं आगे, बात करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में। यहाँ पे देखेंगे क्या चीज़ें उभर के आती है। निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर ने E S P N Cricinfo test बल्लेबाजी अवार्ड 2022 जीता है? देखिएगा, E S P N Cricinfo test बल्लेबाजी अवार्ड, रॉस टेलर, ऋषभ पंत, बाबर आजम या फिर शाहीन अफरीदी। क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों क्या हो सकता है, बताइए। What guys you think, what would the right answer of this one? Come on, कुछ आ रहा है यहाँ पे राइट आंसर आपका समझ में आ रहा है कुछ या नहीं आ रहा है? कम ऑन। तो राइट आंसर भी दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आ, बात करते हैं यहाँ पे आ, इस राइट वाले आंसर की। देखो सबको पता था उस टाइम पे ऋषभ पंत जी को ये अवार्ड दिया गया था, काफ़ी उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया था 2022 की अगर बात यहाँ पे करते हैं। ओके, हाँ, खास करके जो गाबा टेस्ट था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से जीता था। बात करते हैं निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर ने, ये तो बात दी है, E S P N captain of the year पुरस्कार 2022 था, कैप्टन। ओके, क्या ये केन विलियमसन है, के एल राहुल है, विराट कोहली या फिर दोस्तों बाबर आजम है? क्या लगता है आपको इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? हम्म? याद आ रहा है? <coughs> बताइए।
What guys you think here कि राइट आंसर इसका क्या हो सकता है? हुँ? मुश्किल नहीं है, इजी है, तो मैं चाहता हूँ आप सभी लोग इसका आंसर दे दीजिएगा। हाँ बताइए। The right answer दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, इंपॉर्टेंट है, that is Kane Williamson को यहाँ पे captain of the year award का दिया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट बात जरूर ध्यान रखिएगा। ओके, चलते हैं आगे, बात करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में। अ, अपने यहाँ पे देखिएगा कि <clears throat> जरा ये बात यहाँ पे कर लेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से आप सभी के साथ। चलो ओके, देखिए यहाँ पे 21 में 21 के अपने 21 के प्रदर्शन के लिए आ, किस पर you know विश्व प्रतिष्ठित विश्व खेल एथलीट ऑफ द ईयर दोस्तों किस जीता है? पी आर श्रीजेश ने, मनप्रीत सिंह ने, हार्दिक सिंह ने या फिर बीरेंद्र लाकड़ा ने? ये किसने जीता है? क्या आपको लगता है सही दोस्तों इसका आंसर क्या रहेगा? Come on, what guys you think here, what would be the right answer of this one? बताइए। तो आंसर रहा दोस्तों पी आर श्रीजेश, इन्होंने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था। अगर हम बात करते हैं जो ओलंपिक में जो अपना हॉकी का हुआ था तो उसमें काफ़ी अच्छा प्रदर्शन यहाँ पे किया और इंडिया ने वहाँ पे ब्रॉन्ज मेडल भी जीता था, ऐसा आपको आपको पता होगा, है ना। आगे चलते हैं। भारत किस देश के साथ फरवरी 2020-22 में कर्नाटक में एक संयुक्त सैन्य अभ्यास विदेशी एक्स धर्मा गार्डियन 2022 का आयोजन यहाँ पे कर रहा है? क्या फ्रांस है, दक्षिण कोरिया है, जापान है या फिर दोस्तों अमेरिका है? बताइए यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों आपका क्या रहेगा? हाँ, यहाँ पे बात हो रही है एक्सरसाइज की, जो हम बात यहाँ पे काफ़ी बार कर चुके हैं और टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर काफ़ी हमने यहाँ पे डिस्कशन भी उसके ऊपर किया है। आप टेलीग्राम ग्रुप में जाकर एक बार इसका आंसर देख सकते हो। ओके, आगे चलते हैं, बात यहाँ पे करेंगे दोस्तों इसका जो आंसर है ये रहा, धर्मा जो एक्सरसाइज होती है गार्डियन, धर्मा गार्डियन, ये जापान के साथ होती है। काफ़ी बार इसके बारे में बात हम कर चुके हैं। बात करते हैं नेक्स्ट, फरवरी 2022 में भारतीय नौसेना का जो बहुपक्षीय अभ्यास जो मिलान हुआ 2022 में, ये किस राज्य में दोस्तों आयोजित किया जा रहा है? बताइए, मतलब किया गया था अब, अब क्योंकि ये तो क्वेश्चन हो चुका है, बताइए। हम्म, क्या लगता है what would the right answer of this one दोस्तों? क्या इसका आंसर दोस्तों सही रहेगा? हम्म, बताइए। राइट आंसर दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ये दोस्तों आंध्र प्रदेश है। तो यहाँ पे भारतीय नौसेना का जो अभ्यास मिलान है, मिलान काफ़ी एक इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज यहाँ पे बनती है ये और काफ़ी बड़ी एक्सरसाइज है। तो ये आंध्र प्रदेश दोस्तों यहाँ पे आयोजित किया गया था, ध्यान रखिएगा। ओके, आगे चलते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक के बारे में कि यूनाइटेड किंगडम, देखिए निम्नलिखित में से किस देश में भारतीय वायुसेना ex cobra warrior, okay, ex cobra warrior 2022 नामक एक बहुराष्ट्रीय वायु अभ्यास में भाग लेगी? ये यूके में होगा, सऊदी में होगा, ओमान में होगा या जापान में होगा? बताइए। हम्म, क्या लगता है आपको सही वाला इसका दोस्तों आंसर क्या रहेगा? What guys you think here? हम्म, आ रहा है कुछ पता चल रहा है? हम्म, बताइए।
Come on, what guys you think here, the right answer would be? Hmm right answer दोस्तों यहाँ पे आपके स्क्रीन के ऊपर आई है यूनाइटेड किंगडम, जैसे मैंने कहा थोड़ी देर पहले यूनाइटेड किंगडम में दोस्तों ये हो रहा है। आगे चलते बात यहाँ पे कर लेंगे, निम्नलिखित में से किस स्थान पर 16 फरवरी 2022 को भारतीय रक्षा बलों का संयुक्त सुरक्षा अभ्यास आयोजित किया गया था? क्या ये पोर्ट ब्लेयर में किया गया था, ओके चार बाटिया एयरबस पे किया गया था, हलवारा एयरफोर्स स्टेशन पंजाब में किया गया था, या सुलूर एयरफोर्स स्टेशन दोस्तों यहाँ पे किया गया था? क्या लगता है आपको इसका सवाल दोस्तों आंसर क्या रहेगा, बताइए। What would be the right answer of this one? Come on, क्या कहते हो, क्या सुनते हो, क्या सोचते हो, क्या इसका राइट आंसर हो सकता है मेरे दोस्त, बताइएगा। हम का इंतजार यहाँ पे कर रहे हैं। हम्म राइट आंसर दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, Port Blair airfield Andaman and Nicobar दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट है। चार भाटिया एयरबेस ओडिशा, ओके ये नहीं है आपका पोर्ट ब्लेयर एयरफील्ड है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे निम्नलिखित में से किस देश के सशस्त्र बलों के प्रमुख फोर्टीन फरवरी 2022 को भारत पहुंचे हैं? क्या सऊदी अरेबिया है, यमन है, ओमान है या फिर ईरान है? इसका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे क्या रहेगा बताइए। हम्म, क्या लगता है आपको? राइट आंसर वो भी दोस्तों यहाँ पे ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, काफी इंटरेस्टिंग है, ये रहा सऊदी अरेबिया दोस्तों यहाँ पे पहुंच चुके हैं। देखिए बात यहाँ पे सही है। आगे चलते हैं। अब इंडेक्सेस काफी दोस्तों मैटर करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो एसोसिएशन होती है वर्ल्ड में वहाँ पे इंडेक्स जारी करती है, तो आपको पता होना चाहिए कौन सा इंडेक्स किसने यहाँ पे रिलीज किया है। बात करेंगे 10 फरवरी 2022 को जारी किए गए E U okay E I U's democracy index में दोस्तों कौन सा देश शीर्ष पे रहा है? स्वीडन है, फिनलैंड है, जर्मनी या फिर नॉर्वे है। हमेशा से स्कैंडिनेवियन जो कंट्री होती है, जो नॉर्थ यूरोपियन कंट्रीज हैं, वो इसमें काफ़ी आगे होती है। आप देखेंगे यहाँ पे इसका जो आंसर है सही क्या रहेगा दोस्तों, इसका आंसर सही काफ़ी इंटरेस्टिंग है। भारत का भी आपको देखिएगा रैंकिंग जो है काफ़ी मैटर करती है, तो आप यहाँ पे ज़रूर इसके बारे में रीड ज़रूर कीजिएगा। जो नॉर्वे है यहाँ पे हमेशा आगे रहा है अगर बात करते हैं डेमोक्रेसी के बारे में। ओके, नेक्स्ट बात यहाँ पे करेंगे कि यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो है नरेंद्र तोमर, उन्होंने यहाँ पे कुछ लॉन्च किया है। देखिएगा, किसानों को अपनी फसल बीमा करने के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य से डैश डैश पहल शुरू की है। किसान बीमा की, फसलों की बीमा की बात हो रही है। मेरी पॉलिसी मेरे हाथ, मेरी फस, मेरा फसल यू नो मेरे हाथ, आ, मेरी फसल नीति या फिर मेरे हाथ मेरी पॉलिसी, बताइए इसका सही आंसर दोस्तों क्या हो सकता है? क्या लग रहा है आपको? What would be the right answer of this है? हम्म? कोई आंसर आ रहा है बताइए, कुछ आइडिया है यहाँ पे, कुछ पता चल रहा है? राइट आंसर दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, इंटरेस्टिंग है, ये रहा दोस्तों राइट आंसर, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ, ये राइट आंसर। तो इसको ऊपर जरा ध्यान में रखिए, क्योंकि ये देखो होता क्या है ना, रिवीजन करते समय हम भूल जाते हैं, क्योंकि इतने सारे ऑप्शंस होते हैं ना, कभी-कभी हो सकता है, है ना, इसलिए रिवीजन काफ़ी मैटर करती है। जो आपने रीड किया है उसकी रिवीजन करना मैटर करता है, तो आज इसलिए हम यहाँ पे रिवीजन कर रहे हैं। तो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने PM care okay for children's योजना को 28 डैश डैश तक बढ़ा दिया है। क्या ये फरवरी तक, फरवरी 2022 तक, मार्च 2022 तक, फरवरी 2023 तक या दिसंबर 2023 तक? क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे क्या रहेगा बताइए। हम्म?
What would be the right answer of this one? <clears throat> Come on, इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा? कुछ याद आ रहा है? बताइए आप सभी के साथ। हाँ, याद आ रहा है नहीं आ रहा है? देखिए यहाँ पे देख लेंगे, इसका सही आंसर रहा है तो फरवरी 2022 तक इसे बढ़ा दिया गया है पीएम केयर फॉर चिल्ड्रंस योजना को। ओके, आगे चलते हैं, बात करेंगे यहाँ पे फरवरी में हर घर जल, जल जीवन मिशन के तहत भारत के कितने जिलों में दोस्तों हर घर में नल की आपूर्ति हुई है? क्या चालीस जिलों में, पंद्रह, पचास जिलों, पाँच सौ जिलों में, सौ जिलों में या फिर हज़ार जिलों में? क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे क्या रहेगा बताइए। हम्म, इंटरेस्टिंग है, शायद आपको यहाँ पे पता होगा। हाँ बताइए। द राइट आंसर दोस्तों यहाँ पे ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आ, ये रहा, ये सौ जिलों में दोस्तों यहाँ पे आपूर्ति की गई। आगे चलता है, निम्नलिखित में से किस शहर में केंद्रीय पोत परिवहन मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने फरवरी 2022 में भारत की पहली वाटर टैक्सी सेवाओं को हरी झंडा पे दी है? क्या मुंबई है, गांधीनगर या फिर कोची या फिर चेन्नई? बताओ इसका सवाल दोस्तों आंसर यहाँ पे क्या लगता है आपको, बताइए। What would be the right answer of this one? Come on, क्या रहेगा इसका राइट आंसर दोस्तों बताइएगा। कुछ याद आ रहा है, कुछ पता चल रहा है आप सभी को या नहीं पता चल रहा है, बताओ। हम्म हम्म चलो ये रहा दोस्तों सवाल राइट आंसर आपके स्क्रीन के ऊपर, मुंबई, ये आपका सही आंसर है, राइट, मुंबई आपका राइट आंसर। ओके चलो आगे चलते हैं, बात अभी करेंगे अब फेमस बुक्स के बारे में और उनके ऑथर्स के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और ये टॉपिक हमेशा से ही एक हॉट टॉपिक रहा है आ, किसी भी एग्जामिनेशन में। आगे चलते हैं, देखेंगे कि the founders, the story of people and the entrepreneurs who shaped Silicon Valley, ये पुस्तक के लेखक दोस्तों कौन है? क्या चेतन भगत है, किरण देसाई है, जिमी सोनी है, शशि थरूर है? मुझे लगता है शायद चेतन भगत नहीं होंगे, शशि थरूर भी नहीं होंगे, वो भी नहीं लिखेंगे इस बारे में। और इन दोनों में से लगता है कि किरण देसाई या फिर जिमी सोनी होना चाहिए। क्या लगता है आपको, बताओ। हाँ सही वाला इसका आंसर दोस्तों क्या रहेगा? राइट आंसर भी दोस्तों ये रहा आपका जिमी सोनी, ये आपका सही वाला आंसर यहाँ पे बनता है। ओके गॉट इट। हम्म चलिए बात करते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वाले क्वेश्चन के बारे में देख लेंगे यहाँ पे क्या जो उभर के आई है दोस्तों। ये रहा, बताइए उड़ान एक मजबूत मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक कौन है? क्या है पंकज उधास है, मिथिलेश तिवारी है, सुरेश वाडकर है या फिर दोस्तों रूप कुमार राठौड़ है? What would be the right answer of this one, बताइएगा। क्या आपको सही लग रहा है? हम्म क्या होगा राइट आंसर यहाँ पे? दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, इट्स मिथिलेश तिवारी दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ओके, काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है एंड यस उड़ान एक मजदूर बच्चे की। अब बात करते हैं फियरलेस गवर्नेंस, इसके दोस्तों लेखक कौन है? क्या वी नारायण स्वामी है, स्वाति चतुर्वेदी है, बी चिदम्बरम है, फिर किरण बेदी है? बताइए क्या लगता है आपका इसका सही आंसर क्या रहेगा?
<coughs> बताइए। What would be the right answer of this one? आ रहा है? हम्म? या नहीं आ रहा है? इंपॉर्टेंट है अगेन देखो इसका सही आंसर दोस्तों रहा आपका किरण बेदी, इन्होंने फियरलेस गवर्नमेंट गवर्नेंस नाम की जो पुस्तक यहाँ पे लिखी है। बात करेंगे गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नामक एक लघु जीवनी दोस्तों किसने यहाँ पे लिखी है। काफी बार ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, शायद आपको पता होगा। ओके बताइएगा। हम्म, इसका सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा, कुछ याद आ रहा है? What does you think the right answer would be here? चलिए ये रहा दोस्तों आपके स्क्रीन के ऊपर, इसका सही वाला आंसर है नवदीप सिंह गिल जी ने यहाँ पे पुस्तक लिखा है। ये क्वेश्चन काफी बार कर भी चुका है, काफी एग्जाम्स के में भी क्वेश्चन आ चुका है। हार्पर कॉलिंस इंडिया द्वारा प्रकाशित पुस्तक द इमॉर्टल किंग राव के लेखक कौन है? क्या ये मोहिनी वारा है, आकाश कंसल है, सुबीरा प्रसाद है या फिर अनुकृति उपाध्याय है? क्या लगता है आपको सही वाला दोस्तों इसका आंसर क्या रहेगा? हम्म, बताइए, याद आ रहा है, रीड किया है तो बताओ। ओके कम ऑन, राइट आंसर हुई दोस्तों ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ये देखिएगा मोहिनी वारा, ये जो है ना ये सही वाला आंसर है, ये आपको बात ध्यान में रखनी चाहिए। ओके आगे चलते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में, यहाँ पे काफी इंटरेस्टिंग रहेगा क्वेश्चन। देखिएगा संयुक्त राष्ट्र के उन्नीस सौ बयानवे सदस्यों द्वारा 2023 में एजेंडा में एक भाग के रूप में अपनाए गए 17 विकास लक्ष्य सूचकांक में भारत का स्थान दोस्तों क्या है? देखिएगा यहाँ पे बात हो रही है सस्टेनेबल डेवलपमेंटल गोल्स की बात हो रही है, उस इंडेक्स की बात यहाँ पे हो रही है जो 2023 में हम अचीव करने की कोशिश यहाँ पे करेंगे। तो अगर बात करते हैं इस, इसमें इंडिया की जो रैंक है, ओके सेवनटीन्थ ये इंडेक्स जारी किया गया है, इसमें इंडिया की क्या रैंक है? एक सौ सत्रहवीं, एक सौ बाईस, एक सौ बीस, बयानवे अभी सतासी। बताइए क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा, बताओ। What do you think the right answer would be? क्या सही लग रहा है आप सभी को इसका राइट आंसर? ओके ये रहा, यस इट्स वन ट्वेंटी दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। यस इट्स मैटर यहाँ पे करेगा, सो दैट्स वाई ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ओके आगे चलते बात यहाँ पे करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में कि यहाँ पे बताइए इकतीसवें दक्षिण पूर्वी एशियाई खेल इस क्षेत्र का सबसे बड़ा खेल आयोजन मई 2022 में किस देश में दोस्तों आयोजित किया जाएगा? क्या इंडोनेशिया में किया जाएगा, वियतनाम में, मलेशिया में या फिर सिंगापुर में? बताइए इसका सही आंसर दोस्तों यहाँ पे क्या हो सकता है? What would be the right answer of this one? क्या कहते हो आप सभी लोग, इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? इजी है, मक्खन है और कुछ मुश्किल है नहीं, तो मुझे लगता है शायद आपको इसका आंसर आ ही जाएगा। राइट आंसर दोस्तों यहाँ रहा आपका, ये रहा दोस्तों वियतनाम। ओके देखिएगा दक्षिण पूर्व एशिया की बात यहाँ पे हो रही है, साउथ ईस्ट एशियन गेम्स की। ओके चलो आगे बात करें, देखो यहाँ पे thirty first South Eastern Asian Games, इसमें वियतनाम टॉप पे रहा है। ओके काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर थाईलैंड है, फिलीपाइंस है, सिंगापुर है, इंडोनेशिया है, मलेशिया है, म्यांमार है, कंबोडिया है, ब्रुनेई दारुसलाम है एंड लाओस है और Timor. Okay, let's got it. चलो आगे चलते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट वाले टॉपिक के बारे में। यहाँ पे देखो क्वेश्चन हमने काफ़ी यहाँ पे कर ली है आज और काफ़ी सारे टॉपिक भी हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। बहुत सारा you know discussion भी आपके यहाँ पे हो चुका है, राइट ना। ओके, तो मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग जो हैं अब यहाँ पे क्या करो, दोपहर को तीन बजे जो हमें बीपीएससी कांस्टेबल का रैपिड फायर होगा उसके लिए ज्वाइन जरूर कीजिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट वहाँ पे सेशन होने वाला है एंड काफ़ी क्वेश्चन भी हम वहाँ पे करने वाले हैं। तो मैं चाहता हूँ आप दोपहर को जुड़िए एंड रात को हम नौ बजे फिर से जुड़ने वाले हैं BPSC previous year question paper का एनालिसिस में। ओके, तो ये रहा आज का सेशन। मिलते हैं दोस्तों फिर से एक बार दोपहर को तीन बजे रैपिड फायर करेंगे। और मुझसे जुड़ना भूलिएगा मत, Nilesh Sir Unacademy अपना टेलीग्राम ग्रुप का चैनल है, तो मैं चाहता हूँ आप सभी लोग यहाँ पे जुड़ जाइएगा। ओके, तो let's see, so thank you for thank you for all यहाँ पे जुड़ने के लिए। मिलेंगे दोपहर को तीन बजे। So till then tata, bye bye, take care, thank you so much, bye bye.